हेलो दोस्तो आपका स्वागत है हमारे चानल इंटरनाशनल अफेर्स इन हिंदी में और आज हम बात करेंगे स्टूडेंट्स और उनकी वीजा प्रॉब्लम्स के बारे में इंडिया में बहुत से लोगों का सपना होता है कि वो अपने फेवरेट कोर्सिस अपने फेवरेट इ एड्मिशन तो मिल चुका है लेकिन उन्हें इंडिया से उस कंट्री के लिए वीजा नहीं मिल पा रहा होता और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश में इंडियन गवर्मेंट ने अपना फॉर्स टेप ले लिया है हाल ही में इंडियानी स्टूडेंट्स को वीजा मिलने में होने वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सीनियर डिप्लोमाट से बात की और वीजा प्रोसेस को फास्ट ट्रैक करने की कोशिश की इन सब में ऑस्ट्रिलिया कैनिडा जर्मनी एंड यूएस के डिप्लोमाट में थे क्या आप गेस कर सकते हैं कि ऐसा क्यो था एक्चुली इन कंट्रीज में सबसे ज्यादा इंडियन स्टूडेंट्स वेरियस कोर्सेस के लिए अप्लाई करते हैं एक्स्टर्नल अफेर्स मिनिस्ट्री के सीनियर ओफिशियल्स जो की ऑस्ट्रेलिया कैनिडा, चेस्ट रिपबलिक, न्यूजीलंड, पॉलिंड, जर्मनी, यूके यानि की उनाइटेड किंडम और यूएस से डील कर रहे हैं उनके बीच constructive discussions हुए, ये discussions streamlining student visa to Indian nationals के बारे में थे ऐसा External Affairs Ministry के स्पोक परसन अरिंदम बाक्ची ने अपने ट्वीट में कहा है कि diplomats ने agree किया है कि visa process को और easy और fast track बनाने की कोशिश में वो लगे रहेंगे क्योंकि students का ये flow mutually beneficial रहा है अब ये सवाल उठता है कि ऐसा क्या था कि ministry को कुद इस matter में involved होना पड़ा तो दरसल बहुत से students की complaints जा रही थी जो visa चाहते थे अब क्योंकि COVID-19 की restrictions दीरे दीरे सभी countries में कम होने लगी है और वो दूसरी countries के students को भी आना allow करने लगे हैं इसलिए ये visa या तो उन्हें वापस किसी country में जाना था जहां वो पहले से किसी institute से course pursue कर रहे थे इसलिए चाहिए था या फिर कुछ ऐसे students भी थे जिन्होंने नए courses में admission लिया था और वो courses अगले कुछ महीनों में start होने वाले हैं officials का कहना है कि ministry ने various countries के diplomats से visa issuing की process में productivity की request की है और उनसे कहा है कि वो इस process के लिए एक communication strategy develop करे जिससे की countries के students को नए changes के बारे में inform कर सके Indian side ने भी ये emphasize किया है कि इन steps की help से countries के बीच bilateral relations improve करने में help मिलेगी हाला कि exactly तो नहीं पता चल पाया है पर expected है कि करीब 10,000 की संख्या में students को visa problems हो रही थी इस बारे में आपकी राय हमारे साथ जरूर शेयर कीजिए और ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को like, share, subscribe कीजिए